सम्नी पीसिस आप आट तोगेधर नाओ वाट्स वेज़न स्यामसांग मोबैल्स में इंटरनेट सेटिंग्स कैसा करना डीटिल्स मिलेगा सिम काड मेनेजर आप देख सकता एटल वड़ फोन अगर इंटरनेट काम नहीं किया तो भी काल्स नहीं गया तो भी फरस्ट स्टेप ये करना फ्लाइट मोड एक बार आन करना आन किया तो आप देख सकता नेटवर्क चले गया सिगनल नहीं आता इसका बाद फिर आफ करना आप किया तो signal आ जाएगा इसका बाद आप चेक करना एक बार calls नहीं गया तो भी इंटरनेट काम नहीं किया तो भी जरूर काम करेगा इंटरनेट इसका बाद आप SIM card manager पे टाप करना अगर इंटरनेट काम नहीं किया तो आप देख सकता इदर data service network SIM 2 पे है अगर आपको ATL पे चाहिए तो SIM 1 में ATL SIM में select करना number 1 पे इसका बाद switch mobile network करके switch पे टाप करना जो रिचाज किया इंटरनेट को वो data service network पे होना चाहिए बाद में इदर भी switch करके switch पे टाप करना बाद में mobile network पे टाप करना इसका बाद आप देख सकता network mode पे टाप किया तो LTE WCDMA GSM auto connect इसी settings पे होना चाहिए tick mark highlight होना चाहिए WCDMA only GSM only नहीं रहना चाहिए auto connect पे रहना चाहिए बाद में access point name में tap करना अब देख सकता इदर atl internet atl gprs.com पे है यह correct settings है अगर atl mms या atl live पे यह वा तो काम नहीं करेगा बाद में more पे टाप करके reset to default में tap करना reset to default पे ok करना restoring defaults to apn settings अगर show नहीं हुआ तो भी इदर आप more पे टाप करके reset to default पे टाप करना आप देख सकता name atl internet आए apn atlgprs.com पे जरूर settings होना चाहिए अगर आप roaming में हुआ तो दूसरा state में हुआ तो roaming on करना बाद में data usage पे टाप करना mobile data on होना चाहिए mobile data limit आफ होना चाहिए यह best settings है internet काम नहीं किया तो भी आप यह settings करना mobile data limit आफ होना चाहिए बाद में sim card manager है अगर आप word of phone internet यूज करना तो data service network आप जो sim insert किया first slot या second slot वो select करना अभी word of phone select second sim slot पे आए data service network sim 2 select किया में आए आपका चाहिए कैसा भी settings कर सक्ता sim 1 पे भी settings कर सक्ता internet sim 2 में भी settings कर सक्ता data service network sim 2 पे अभी settings हो गया इसका बाद आपो mobile networks पे tap करना बाद में network mode sim 2 अब देख सक्ता इदर LTE WCDMA GSM auto connect इसी तरह settings होना चाहिए यह best settings है बाद में access point names पे tap करना बाद में इदर sim 2 पे tap करना Vodafone connect select हो चुका है अब देख सक्ता www 3w आना चाहिए बाद में अगर internet काम नहीं किया तो more पे tap करना बाद में reset to defaults इदर भी same settings है reset to defaults ok पे tap करना restoring APN settings करके आगया आप देख सक्ता इदर कभी भी ऐसा setting होना चाहिए अगर Vodafone MMS Vodafone live आथो internet काम नहीं करता आप इदर देख सक्ता APN में www है बोट आसान से आपो internet settings कर सक्ता कुछ भी doubt आथो comment करना comment section में वीडियो देखने के लिए दन्यवाद